आज मैं आप लोगों से dum aloo ki recipe शेयर करने वाली हूँ। तो देख सकते हैं कितना अच्छा dum aloo बनके तैयार हुआ है। आप इसे अपनी मनपसंद किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। ये खाने में ना बहुत टेस्टी होता है और मार्केट में आज ये आजकल नई वाली आलू आ रही है और छोटी, एकदम छोटी साइज़ की भी आ रही है। तो ला के आप इसे बना सकते हैं और ट्राई कर सकते हैं। Hi friends, welcome to my cooking channel. तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए दो टमाटर, दो प्याज, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च ले लिया है। तो देख सकते हैं आलू को भी मैंने बॉईल कर लिया है। अब इसे छील लेना है। तो थोड़े से टाइम इसको छोटे वाले आलू है तो छीलने में लगेगा, बट कोई नहीं, तब तक आप लोग एंजॉय कीजिए। तो आप लोग देख सकते हैं कि इसे छीलना उतना ही मुश्किल नहीं होता है जितना देखने में लगता है। तो देख सकते हैं मैंने छील के सारे को रख लिया है। अब इसमें एक फोर्क की मदद से इसमें छेद करना है ताकि इसके ग्रेवी ना इसके अंदर तक जाए और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगे। इसलिए इसके चारों तरफ से इसकी मदद से छेद कर लेना है। इस तरीके से आप इसे टूथपिक से भी कर सकते हैं। तो देख सकते हैं मैंने सारे को कर लिया है, इसमें छेद कर लिया है। तो आगे चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो ये सारा हो चुका है। चलिए तो आगे एक पैन लिया है, इसमें मैं तेल डाल दूँ दी हूँ और ये गरम हो चुका है। इसमें मैं सारे आलू को डाल दूँगी और इसको एकदम हाई फ्लेम मीडियम फ्लेम फ्लेम पे इसको गोल्डन होने तक फ्राई करना है। जब ये चारों तरफ से एकदम से गोल्डन सिक जाए तो इसे बाहर करना है। तो इसमें मैंने थोड़ा सा हल्दी डाला है और थोड़ा सा नमक मैं डालूँगी। तो देख सकते हैं इस तरीके से मैं सारे को फ्राई कर लूँगी। अगर आप लोग को मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट भी कीजिए कि कैसी लगती है मेरी रेसिपी। आप लोग लाइक नहीं करते हैं, प्लीज़ लाइक कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए।
बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि आने वाली रेसिपी आप लोगों को मिल सके। तो देख सकते हैं आलू फ्राई हो चुका है। इसी पैन में मैं ये सारे चीज़ को डाल दूँगी, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च और प्याज को थोड़ा सा पका लूँगी। फिर इसके बाद मैं टमाटर को भी इसमें डाल दूँगी। तो ये इन सब चीज़ों को इसमें डालने के बाद इसके, इसको थोड़ा सा पकने दे रही हूँ। तो देख सकते हैं थोड़ा सा पक चुका है। इसे मैं एक ग्राइंडिंग जार में अगर निकाल ले रही हूँ। और उसी पैन में मैंने और तेल डाला है एक बड़े चम्मच के करीब, और एक तेज़पत्ता, एक सूखी मिर्च और दालचीनी का टुकड़ा और एक चम्मच जीरा मैंने डाल दिया है इसमें। और थोड़ा सा इसमें कसूरी, कश्मीरी लाल मिर्च आधा चम्मच के करीब मैंने डाला है। और ये सारे ग्राइंड किए हुए मसाले मैं इसमें डाल दे रही हूँ। तो देख सकते हैं आप कि इसमें मैंने डाल दिया। अब सूखे मसाले, बेसिक मसाले मैं इसमें ऐड करूँगी। लाल मिर्च पाउडर, हरे और धनिया पाउडर, गरम मसाला और हल्दी पाउडर, नमक स्वाद अनुसार। इसमें थोड़ा सा पानी उसी बर्तन में मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया है ताकि ये सूखा मसाला इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए। और इसमें एक छोटा कप मैं दो चम्मच के करीब मैंने दही लिया है, इसको भी इसी में ऐड कर देना है। फिर इसको मिक्स करते हुए पकाना है। तब तक पकाना है जब तक ये मसाले से तेल रिलीज ना हो जाए। तो देख सकते हैं तेल रिलीज हो चुका है। तो इसमें मैं पानी डाल रही हूँ। गर्म पानी ऐड करना है। गर्म पानी ऐड करने से होता क्या है कि सब्ज़ी ना बहुत ही टेस्टी लगता है और अच्छे से पानी अलग नहीं होता है। तो देख सकते हैं मैंने पानी अपने अनुसार रख लिया है। ग्रेवी आप अपने अनुसार से रख सकते हैं। इसे एक उबाल आने दे रहे हैं। तो देख सकते हैं इसमें उबाल आ गया है। अब इसमें मैं आलू को भी ऐड कर दूँगी। तो थोड़ा सा पकने दे रहे हैं। इसके बाद आलू को भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है और फिर इसको थोड़ा देर और पकाना है धीमी आंच पे, ताकि अंदर तक आलू के अंदर में ना ग्रेवी का टेस्ट जा सके। तो थो, थोड़ा सा ढक के इसे पका लेना है। तो देख सकते हैं इसमें पका लिया है और एक चम्मच कसूरी मेथी मैंने क्रश करके डाला है और ये गरम मसाला भी मैंने डाला है। एक चम्मच गरम मसाला डाल के मिक्स कर लेना है। तो देख सकते हैं कितना अच्छा बनके तैयार हुआ है ना। आ रही है ना आप लोगों को भी मुँह में पानी। बहुत ही टेस्टी बनके तैयार हुआ है। आप लोग भी ट्राई कीजिए, बनाइए, खाइए और शेयर कीजिए। कमेंट्स बॉक्स में बताइए कि कैसी लगी मेरी रेसिपी।
तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। तब तक के लिए बाय।